दोस्तों लेटेस्ट टेक ट्रेंड्स पे अगर आपने ध्यान दिया हो तो एआई काफ़ी ज़्यादा ट्रैक्शन गेन कर रहा है, एआई काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कुछ एग्जांपल्स मैंने Twitter पे आप लोगों के साथ शेयर किए थे काफ़ी टाइम पहले। सबसे पहले मैंने आपके साथ डाली टू, जहाँ पे एक इमेज जनरेशन हो रही है सिर्फ टेक्स्ट यूज़ करके, अक्टूबर में मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दिया था, जहाँ पर मैंने एक ये इमेज जनरेट करी थी सिर्फ एक टेक्स्ट प्रॉम्प्ट से, Satoshi Nakamoto holding the bitcoin white paper. इसके बाद ChatGPT, इसके कुछ एग्जांपल्स मैंने आप लोगों के साथ दिसंबर में Twitter पर शेयर किए थे। ChatGPT आने के बाद काफ़ी ज़्यादा हलचल मच चुकी है एआई की दुनिया में और एआई सेंट्रिक प्रोजेक्ट्स पर। तो यहीं पर मैं कहना चाहूँगा कि अगर इस टाइप का अल्फ़ा आप पहले से ही जानना चाहते हैं तो मुझे Twitter पर भी फॉलो करना ना भूलें और साथ ही साथ आपको करना है subscribe game of bitcoin channel पर, जहां पर एक से बढ़कर एक प्रोजेक्ट्स को हम रिव्यू करते हैं, फंडामेंटली एनालिसिस करते हैं, एयर ड्रॉप्स वगैरह आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर की जाती हैं। तो डेफिनेटली एक एक वीडियो आपके लिए एक बहुत बड़ी अर्निंग अपॉर्चुनिटी बन सकता है। तो आज के इस वीडियो में हमारा फोकस रहेगा एआई के ऊपर। एआई में ऐसे कौन से कॉइन्स हैं, क्रिप्टो कॉइन्स हैं जिन पर आपको ध्यान देनी चाहिए, उनमें से एक मैं आज यहाँ पर रिव्यू करूँगा। अगर आप देखेंगे तो क्रिप्टो मार्केट में जो रीसेंट अप ट्रेंड जहाँ से स्टार्ट हुआ था, जिसने फ्यूल किया है, वो है एआई सेक्टर, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेक्टर ने। और यहाँ पर जितने भी कॉइन्स हैं पिछले सात दिन में आप देख सकते हैं कि hundred percent, two hundred percent, sixty percent इतने यहाँ पर गेन्स ऑलरेडी हो चुके हैं। तो डेफिनेटली एआई की हाइप के चलते काफ़ी सारे ऐसे भी प्रोजेक्ट्स हैं जो इस हाइप को कैपिटलाइज करने की कोशिश करेंगे। हमें वही प्रोजेक्ट्स फिल्टर आउट करने हैं क्योंकि हमें कॉन्सेंट्रेट करना है सिर्फ ऐसे प्रोजेक्ट्स पर जो लॉन्ग टर्म पोटेंशियल रखते हैं और जो आपको मैसिव गेन्स भी दे सकते हैं। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स को ढूंढने की क्वेस्ट जारी है और आज का जो प्रोजेक्ट हमने आइडेंटिफाई किया है वो है SingularityNET, जो कि एआई सेक्टर में अभी सेकंड नंबर पर in terms of market cap चल रहा है। 198 मिलियन डॉलर्स इसकी मार्केट कैप ऑलरेडी हो चुकी है। तो इस प्रोजेक्ट में ऐसा क्या खास है और इससे आप कैसे फ़ायदा ले सकते हैं, ऐसी और कौन सी चीज़ें आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं सिंगुलैरिटी के अंदर जो आपको लॉन्ग टर्म फ़ायदा कर सकती हैं, उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए। तो in terms of price potential की अगर हम पहले बात करें तो सिंगुलैरिटी यहाँ पे आप देखेंगे तो 2 बिलियन इसकी मैक्सिमम सप्लाई है, 2 बिलियन कॉइन्स की। 17 सेंट्स इसका प्राइस चल रहा है अभी। और अगर ऑल टाइम हाई देखेंगे तो ये लगभग 95 सेंट यानी कि एक डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई था। तो अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से ये फाइव एक्स नीचे है। बट एआई की हाइप के चलते और अगर नेक्स्ट बुल रन पूरा एआई सेंट्रिक होता है, जैसे पिछला बुल रन metaverse सेंट्रिक था, तो इस कॉइन की जाने की पोटेंशियल कहाँ तक है अगर वो हमें देखना है तो 2 बिलियन यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम सप्लाई है, 198 मिलियन डॉलर्स इसकी मार्केट कैप है।
इसी के कॉरस्पॉन्डिंग पिछले जो हाइप थी metaverse की थी, प्ले टू अर्न गेमिंग की थी, तो वहाँ पे अगर हम देखें तो सैंड अगर आप देखेंगे या फिर मना देखेंगे डिसेंट्रालैंड, तो ये दो टॉप metaverse प्रोजेक्ट्स थे। फिलहाल सैंड की मार्केट कैप चल रही है 1.1 बिलियन डॉलर्स की और इसकी मैक्सिमम सप्लाई है 3 बिलियन कॉइन्स की, तो सिंगुलैरिटी से थोड़ी ज़्यादा है, बट यहाँ पर इसकी मार्केट कैप चल रही है 1 बिलियन डॉलर की। तो इसी को अगर हम कंपेयर करें यहाँ पर अपनी सिंगुलैरिटी की मार्केट कैप से, तो ऑलमोस्ट 10 टाइम्स यहाँ पर अभी सिंगुलैरिटी की मार्केट कैप नीचे है, बट पोटेंशियल सिंगुलैरिटी की उससे भी ज़्यादा है क्योंकि टोकन सप्लाई यहाँ पर इनकी कम है। सिमिलरली अगर आप सैंडबॉक्स जैसा ही दूसरा प्रोजेक्ट देखेंगे जो था मना, तो डिसेंट्रलैंड का भी 70 सेंट्स प्राइस चल रहा है और इनकी यहाँ पे मैक्सिमम सप्लाई ऑलमोस्ट इक्वल है 2 बिलियन कॉइन्स की। और यहाँ पे अगर हम ऑल टाइम हाई देखेंगे बुल रन में इनका 5.85 डॉलर्स तक गया था। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अगर हम यहाँ पर सिंगुलैरिटी के गेन्स फ्यूचर में देखते हैं तो ऑलमोस्ट 50 टू 60 एक्स गेन्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर सिमिलर लेवल का बुल रन आता है एआई के सेक्टर में, जो कि metaverse सेक्टर में आया था। इन टर्म्स ऑफ मार्केट अगर आप देखें कहाँ पे ट्रेड हो रहा है तो ये आपको बाइनांस पर दिख जाएगा, कुकॉइन पर दिख जाएगा, तो सारी मेजर एक्सचेंजेस पर जहाँ पर ये टोकन ट्रेड हो रहा है वहाँ पे आप इसको परचेज कर सकते हैं। फिलहाल शॉर्ट टर्म में मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसमें एंट्री लें, अभी हमें वेट करना है इसके एंट्री लेवल्स की, क्योंकि अभी रिसेंटली जो एआई की हाइप हुई है उसका ड्रॉ डाउन होगा और डेफिनेटली ये अपने नीचे वाले लेवल्स टच करेगा। उस टाइम पे आप चाहें तो इसको डीसीए कर सकते हैं या एंट्री ले सकते हैं, बट फिलहाल जो रिसेंटली 3-4 दिनों में जो हाइप गेन हुई है, मेरी रिकमेंडेशन है कि यहाँ पर आपको पुल बैक की वेट करनी चाहिए। अब सिंगुलैरिटी के बारे में जान लेते हैं और उसके एक ecosystem की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिंगुलैरिटी का जो फोकस है shaping the AI and AGI. AGI है यहाँ पर आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस, इसकी फाउंडेशन को शेप करने का इनका प्लान है। SingularityNET is the world's leading decentralized AI marketplace running on blockchain. Our core mission is the development of artificial general intelligence AGI for a beneficial technological singularity. तो SingularityNET बेसिकली आप समझिए कि एक बेस लेयर है जिसके ऊपर और ऐप्स बनेगी, डैप्स बनेगी, सिंगुलैरिटी को यूज़ करेंगी और सिंगुलैरिटी एक तरीके से प्लेटफॉर्म या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पर यहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सिंगुलैरिटी का जो फोकस है that is on more compassionate, more just and more sustainable place right now and into the future. तो इनका अगर आप इनके ecosystem की डैप्स भी देखेंगे तो ज़्यादातर इनका हेल्थ पर फोकस है, सस्टेनेबल फ्यूचर पर फोकस है और ह्यूमन डेवलपमेंट पर फोकस है रादर देन किसी और सेक्टर पर। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सिंगुलैरिटी की काफ़ी बड़ी पार्टनरशिप्स हैं, सिंगुलैरिटी और कार्डानो के बीच में काफ़ी बड़ी पार्टनरशिप है। इनफैक्ट आप टोकन्स जो हैं वो कार्डानो चेन पर या फिर इथेरियम चेन पर ब्रिज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप नीचे जाके और पार्टनर्स देखेंगे तो अपार्ट फ्रॉम कार्डानो यहाँ पर ओशन के साथ भी इनकी पार्टनरशिप है और कुछ और चिप्स हैं जैसे हैंसन रोबोटिक्स, तो रोबोटिक्स एआई के साथ है यहाँ पर AI powered crowd sourcing and idea management platform. तो काफ़ी सारी एआई सेंट्रिक पार्टनरशिप्स इनकी हैं जो कि डेफिनेटली प्रोजेक्ट की क्रेडिबिलिटी डिफाइन करने के लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब सिंगुलैरिटी टोकन का क्या बेनिफिट है वो यहाँ पे क्लियरली डिफाइन किया हुआ है। एक तो ये यूटिलिटी टोकन है, जो आप इनकी ए आई मार्केट प्लेस ट्रांजैक्शंस में यूज़ कर सकते हैं। गवर्नेंस एंड वोटिंग के लिए ये टोकन यूज़ होगा। मल्टी चेन टोकन है, तो जैसे मैंने आपको बताया कि कार्डानो पर चल सकता है, इथेरियम पर और आगे आने वाले किसी भी और ब्लॉकचेन पर ये पोर्ट कर सकते हैं। स्टेकिंग यहाँ पर रिवॉर्ड्स हैं और ecosystem एयर ड्रॉप्स, ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। पाँच percent of tokens from all SingularityNET tokenized spin off projects air drop to AGIX token holders. तो कोई भी यहाँ पर ecosystem अगर सब्सटैंशियली ग्रो करता है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अगर यहाँ पर डेवलप करते हैं, सिंगुलैरिटी को यूज़ करते हैं, तो उनके पाँच परसेंट यहाँ पर एलोकेशन उन टोकन्स की जो लॉन्च होंगे वो एयर ड्रॉप करी जाएगी सिंगुलैरिटी टोकन होल्डर्स को। और इसका एग्जाम्पल यहाँ पर है, अगर आप इनके ecosystem में जाएंगे तो ecosystem में इन्होंने काफ़ी सारे टाइप्स किए हैं। करंट ecosystem जो प्रोजेक्ट इनके ऊपर बिल्ड कर रहे हैं उनमें से न्यूनेट करके यहाँ पे पहला एक तरीके से समझ लीजिए प्रोजेक्ट जिनका टोकन लॉन्च हुआ था और न्यूनेट का ही यहाँ पे एयर ड्रॉप में टोकन दिया गया सिंगुलैरिटी होल्डर्स को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं nunet air drop, air drop claim यहाँ पर अगर आपके पास सिंगुलैरिटी के टोकन्स हैं तो आप आके क्लेम कर सकते हैं। बट 50 मिलियन टोकन्स यहाँ पे चार एयर ड्रॉप्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं singularity net के होल्डर्स को। तो इस टाइप से जितने भी और प्रोजेक्ट्स लॉन्च होंगे सिंगुलैरिटी के ecosystem पर, उनके जो टोकन्स हैं उनका कुछ हिस्सा एग्जिस्टिंग टोकन होल्डर्स को मिलेगा। तो ये एक काफ़ी बड़ा इंसेंटिव है सिंगुलैरिटी होल्ड करने के लिए। न्यूनेट का अगर आप यहाँ पे प्राइस देखेंगे तो यहाँ पे न्यूनेट एन टी एक्स टोकन है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सेंट्स का है और इसका हाईएस्ट था पॉइंट टू टू, यानी कि ऑलमोस्ट टेन एक्स अपने यहाँ पे हाई प्राइस से डाउन है। अब यहीं पर ecosystem की ही बात करते हुए जितने भी यहाँ पे प्रोजेक्ट्स हैं आपको हर एक यहाँ पर आके एक्सप्लोर करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे अभी बीटा फेज में हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने कुछ प्रोजेक्ट्स खोले हैं, जैसे rejuve AI है, यहाँ पर ये क्लोज्ड बीटा फेज में चल रहा है। अगर आपको यहाँ पर बीटा में पार्टिसिपेट करना है तो यहाँ पे आपको अप्लाई करना होगा, हो सकता है ये आपको ग्रांट दे दे और जितने भी बीटा टेस्टर्स होंगे उनको डेफिनेटली एडवांटेज मिलेगा अगर इनका टोकन लॉन्च होता है तो। इसके अलावा एक और है यहाँ पर हाइपर साइकिल, यहाँ पर आप आके सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये जितने प्रोजेक्ट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सारे के सारे आपको इनके ecosystem वाले पेज पे मिल जाएंगे। जो मुझे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। इसके बाद आता है कोगिटो प्रोटोकॉल, ये इन्वेस्टमेंट डीफाई स्पेस के अंदर, रिस्क मैनेजमेंट स्पेस के अंदर काम कर रहे हैं और इनका प्रोडक्ट भी है जो लॉन्च होने वाला है, होपफुली इस ईयर लॉन्च हो जाएगा। इसके बाद एक और जो प्रोजेक्ट है जिस पे आप फोकस कर सकते हैं वो है यहाँ पे सोफिया वर्स। तो सोफिया अगर आप जानते हैं तो छः साल हो चुके हैं सोफिया रोबोट को लॉन्च हुए, जो एक ह्यूमन लाइक इंट्रैक्शन करता है। हो सकता है यहाँ पर साउस metaverse जब भी लॉन्च हो, यहाँ पे टोकन्स की ऑलरेडी बात करी गई है पर टोकन अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है, तो sophia dao का भी एक टोकन यहाँ पर लॉन्च हो सकता है। अब जितने भी ये टोकन्स लॉन्च की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, जो सबसे इंपॉर्टेंट है जहाँ पर ये टोकन्स लॉन्च होंगे मोस्ट लाइकली वो होंगे singularitydao पर, क्योंकि ये एक यहाँ पर लॉन्च पैड प्रोवाइड करते हैं। और यहीं पर अगर आप आके देखेंगे तो nunet का भी जो लॉन्च हुआ था वो इसी के ऊपर हुआ था। तो singularitydao का भी sdao token जो है वो लाइव है। यहाँ पर आके आप देखेंगे तो थर्टी सेंट्स इसका प्राइस चल रहा है, ट्वेंटी टू मिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप है। सप्लाई सिर्फ हंड्रेड मिलियन टोकन्स की ही है और इसका ऑल टाइम हाई देखेंगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स टू डॉलर्स था, तो काफ़ी ज़्यादा अपने ऑल टाइम हाई से ये लो है। बट अगर हम यहाँ पे बेट कर रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो सेक्टर है बढ़ेगा, उसमें AGI token singularity अगर बढ़ेगा तो डेफिनेटली singularitydao जो लॉन्च पैड टोकन है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ करेगा, क्योंकि जितने भी ecosystem प्रोजेक्ट्स हैं वो singularitydao पर ही मोस्ट लाइकली यहाँ पे लॉन्च होंगे और यहाँ पे एलोकेशंस के लिए डेफिनेटली आपको sdao token चाहिए होंगे। तो डेफिनेटली ये लॉन्ग टर्म अच्छा प्ले हो सकता है, बट सब कुछ स्पेकुलेशन है, इन्वेस्टमेंट डिसीजंस आपको अपने खुद लेने हैं। बट यहाँ पर मेरे हिसाब से पूरा सेक्टर अगर ग्रो करता है तो डेफिनेटली जितने लिंक्ड प्रोजेक्ट्स हैं या फिर जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं सिंगुलैरिटी के ऊपर वो अच्छा खासा परफॉर्म कर सकते हैं, जो कि आपको hundred x, two hundred x, five hundred x तक की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर दे सकते हैं। singularitydao में और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जैसे डायनासेट्स, यहाँ पे वॉल्ट्स हैं कुछ, इनको आके आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। आप चाहें तो sdao को यहाँ पे अनबॉन्डेड वॉल्ट्स के अंदर आके स्टेक कर सकते हैं। यहाँ पे एपीआर आपको five point nine three percent अभी sdao के ऊपर मिल रही है। गैस फी सेव करने के लिए आप बी एन बी चेन पर आके sdao परचेज कर सकते हैं। तो फाइनली इन कंक्लूजन, अगर आपको AI सेक्टर में फोकस रखना है, AI की डिप्स पर फोकस रखना है, तो डेफिनेटली सबसे पहले तो जंप करेगा सिंगुलैरिटी, बट उसके बाद उसके ecosystem टोकन्स जैसे nunet या फिर कोई और जो लॉन्च होगा या फिर sdao singularitydao भी अच्छा खासा गेन दे सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।